हाई दिस इस काशी वेलकम टो माई चैनल काशी होम डिकोर आइडिया और आज मैं सिखाने बाली हूँ कि एक ट्रिक से गलास बोटर को कैसे डेपोरेट किया जा सकता है ये ट्रिक हमारे बिगनर्स के लिए बहुत ही यूस्फुल है इसके लिए सबसे पहले मैंने बाटर को कॉटन और थिनर की हैल्प से अच्छे से साफ कर लिया है वाइट एक्रेलिक कलर को फॉर्म में लगाकर बाटर को अच्छे से पेंट करिये एक कोट सूख जाने के बाद हम इस पर दूसरा कोट करेगे दोनों कोट हो जाने के बाद बाटल का लुक कुछ इस तरह से आएगा और बाटल को आप पूरी तरह से सूखने के लिए रख दीजिए अब मैंने यहां फॉर्म में गोल्डन मेटली कलर को लेकर पूरी बाटल को पेंट कर लिया है दूसरा कोट करने से पहले हमें इस कोट को पूरी तरह से सुखा लेना है अब बॉटल पर दूसरा पेन करिए और उसको पूरी तरह से सूखने के लिए छोड़ दीजिए दोनों कोट हो जाने के बाद बॉटल कुछ इस तरह से नज़र आएकि हभी आएकिये हमें यहां ग्लू गुगन की हैल्प से बहुत ही आशानी से बनने वाला डिजाइन तयार किया है अगर आप इसे और भी बहतर तरीके से इस्तिमाल करना चाहते हैं तो आप बॉटल पर पहले पैंसिल की हैल्प से डिजाइन तयार कर ले और उस पर ग्लूगन लगाकर डिजाइन को तयार करें आप डिजाइन को पास-पास या दूर-दूर बना कर भी तयार कर सकते हैं आप जैसा यहां देख रहे हैं कि मैंने ग्लू गन से बहुत ही आसान सा डिजाइन तयार किया है लेकिन जब यह बन कर तयार होगा तो बहुत ही खुबसूरत सा डिजाइन बनेगा जैसा भी डिजाइन आप चाहते हैं उसे पूरी बोटल पर तेयार करें स्कारगा तेयार के हम तेयार का डिमा के ऑाना करें चाहते हैं अजाई चाहते हैं हुआ 날ा माल Nh Tai मすपहते हैं दचर हुआ je क्या जड़ा चाहते हैं असे जड़ोई धर कर भी ईांदी बोटले खभडें ःंवां करते हैं मैंने जो डेजाइन बनाया है वो फूरी बाडल पढ़ते हैं हो चुका है घ्ल्यूगन से काम करते समये घ्ल्यू के कुछ एक्स्टा ताल जैसा हमारे दिजाइन पड़ आ जाता है जो एक्स्टा है हम उसे दिखानके इसाब कर देते हैं यहां ग्ल्यू गन का काम पूरा हो चुका है अब मैं यहां पर ब्लैक इस पर यूज़ करूंगी आप इसकी जगे एक्रेली कलर से बॉटल को पेंट कर सकते हैं प्रेंट का इस्तिमाल हमें बहार खुली जगह पर प्रकॉशन के साथ करना है बॉटल को ब्लैक कलर से पेंट कर दिया गया है इस प्रेंट भी दो बार किया गया है ताकि शाइनिंग पूरी तरह से आए पेंट को पूरी तरह से सूपने के लिए रख दीजिए अब पेंट पूरी तरह से सूपने के लिए अब आई है बॉटल के उपर से ग्लू को हटाने की बारी अब साब धानी से ग्लू को बॉटल के उपर से दिखानते चाहिए अब देखिए जब हम ग्लू को हटाएंगे तो उसके नीचे से हमारा तयार किया हुआ सुन्दर सा डिजाइन दिखाई देखा ग्लू को पूरी तरह से हटा रिजिए और कोशिश कीजिए कि इसको बीच-बीच पैसे ना ब्रेक करें और मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं निकाली हुए ग्लू को वेस्ता जाने दूँ मैं अपने आने वली वीडियो में इसका इस्तेमाल करके भी दिखाऊंगी प्रैंस अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें सुदिकी का लुफ्त उठाएए खुश रहिए मुस्क्राती रहिए बाई बाई सी यू नेक्स वीडियो झाल झाल